आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंकनिफ्टी कल 25 मई यानी कि मंथली एक्सपायरी को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट इंटरेस्ट स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि निफ्टी बैंकनिफ्टी के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए कल के लिए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट टाइम दोस्तों हमने क्लियर डिस्कस किया था, अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होती है तो हम नोटिस वाली स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं, मार्केट रिकवरी कर सकती है। बल्कि मैंने आपको सुबह सुबह मार्केट के व्यू में भी ये बोला था कि ग्लोबल मार्केट को देख के सुबह सुबह एकदम से ज्यादा नेगेटिव मत हो जाना, मार्केट रिकवरी कर सकती है क्योंकि सपोर्ट के आसपास मार्केट ओपनिंग कर रही थी। और दोस्तों हम दूसरी कैंडल में ही जब ये 200 दिन का मूविंग एवरेज अपसाइड ब्रेक हुआ, हम कॉल साइड चले गए थे। मैंने पेपर ट्रेड करने के लिए आपको एक बैंक निफ्टी का स्टडी भी दिया था अपने TELEGRAM चैनल में, जिसमें हमको तकरीबन सौ एक सौ दस पॉइंट का प्रॉफिट देखने को मिला। बहुत अच्छा दोस्तों हमारा स्टडी रहा। फिर मार्केट जैसा कि आप देखते हो पिछले 4-5 दिन से मार्केट सुबह सुबह रिकवरी करती है, शाम को डाउन साइड आ जाती है, सुबह सुबह रिकवरी करती है, डाउन साइड आ जाती है। पिछले 4-5 दिन से यही चल रहा है। और देखा जाए तो इसी जोन के अंदर दोस्तों बैंक निफ्टी ने आज भी क्लोजिंग दे दी। कल भाई मंथली एक्सपायरी है तो बड़ा मोमेंटम हम पिछले कई दिन से सोच रहे थे आएगा आएगा, लेकिन एक्सपायरी वाले दिन आने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं क्योंकि पोजीशन कटती है लोगों की। और कल तो मंथली एक्सपायरी है तो हम बड़ा मोमेंटम कैसे प्लान कर सकते हैं, कौन से लेवल होंगे दोस्तों जिन लेवल पे हम थोड़ा सा एक्टिव रह सकते हैं बैंक निफ्टी में। देखिए दिखाऊंगा दोस्तों मैं आपको स्टडी भी दिखाऊंगा TELEGRAM पे कौन सी थी और सुबह का व्यू भी दिखाऊंगा। देखिए क्लोजिंग आई है बैंक निफ्टी की 43,677 पे। देखिए दोस्तों एक चीज याद रखिएगा, बैंक, बैंक निफ्टी ने आज एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन देके क्लोजिंग दी है, जिसका हमने डिस्कस किया था। ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन होके तब क्लोजिंग दी है। बहुत सारे लोग इसको नेगेटिव क्लोजिंग मानेंगे, मैं भी मानता हूं, लेकिन इसको हम ये नहीं सोच सकते कि मार्केट अब यहां से भयंकर गिरेगी। मैं दोस्तों ऐसा इसलिए नहीं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ज्यादातर लोग दोस्तों सोचते हैं मार्केट को केवल इंट्राडे के पर्पज थे पर्पज से, लेकिन मैं सोचता हूं थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के पर्पज से। और जैसा कि मैंने आपको पिछली कुछ वीडियो में भी बताया था, यहां पे भी मैंने बोला था कि मार्केट रिटेस्ट हो रही है, रिकवरी कर मतलब नेगेटिव नहीं बनी है, यहां पे भी बोला था। और अब भी अगर आप देखोगे तो मार्केट अभी रेजिस्टेंस के पास ही है और ज्यादा अभी नेगेटिव हमको बनने की जरूरत नहीं है ग्लोबल मार्केट को देख के। जो जब हमको प्रॉपर साइन मिलेंगे तभी दोस्तों हम नेगेटिव होंगे, इससे पहले हम नहीं होंगे। हाँ, इंट्राडे में कैसे प्लान कर सकते हैं वो चलिए हम डिस्कस कर लेते हैं। कल दोस्तों एक बात तो पक्की है कि कॉल साइड जाने के लिए अगर फ्लैट बैंक निफ्टी ओपन होती है तो कॉल साइड जाने के लिए हमको बहुत देर तक इंतजार करना पड़ेगा। दो ही सिचुएशन में दोस्तों हम कॉल साइड जा सकते हैं। पहली सिचुएशन क्या है, बैंक निफ्टी की क्लोजिंग 43,677 आई है। अगर बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, क्योंकि देखिए सपोर्ट के पास क्लोजिंग दी है बैंक निफ़्टी ने। ये सपोर्ट में दिखाऊंगा आपको, हमने कल ये डॉट डॉट वाली लाइन लगाई थी, बिल्कुल इसी पिन पॉइंट पे क्लोजिंग आई है। तो अभी हमको ज़्यादा नेगेटिव नहीं होना है तब तक जब तक ये इसको ब्रेक ना कर दे और रिटेस्ट ना कर दे। तो कल अगर दोस्तों बैंक निफ़्टी फ्लैट ओपन होती है, फ्लैट ओपन होने के बाद अपसाइड निकलती है और ये जो स्विंग बनाया है ना बैंक निफ़्टी ने, स्विंग ट्रेडिंग वाली स्ट्रेटजी जिसने नहीं सीखी है, मैंने वीडियो डाल रखी है भाई भयंकर, आज भी कल भी जिसने वो वीडियो देखी होगी पिछले दो तीन दिन से अच्छा प्रॉफिट बना रहा होगा हर स्विंग पे। तो ये स्विंग है हमारे साथ और 200 दिन का यहाँ पे मूविंग एवरेज भी है भाई। अगर बैंक निफ़्टी कल फ्लैट ओपन होती है, फ्लैट ओपन होने के बाद 43,800 के ऊपर निकल के हल्का सा प्राइस एक्शन बना देती है, तो पहला टारगेट दोस्तों हमारा 43,900 का होगा, 900 920 का होगा। स्कैल्पिंग ट्रेड हमको मिल सकता है 900 तक या फिर 44,000 तक। सबसे अच्छा दोस्तों हमको टारगेट कब मिलेगा, जब bank Nifty gap up open हो या फ्लैट ओपन हो, चवालीस हजार के ऊपर निकल के और इस तरीके का प्राइस एक्शन बना के चवालीस हजार सत्तर के लेवल को अगर ब्रेक करती है या फिर सौ के लेवल को ब्रेक करती है तो हमको कॉल साइड अच्छा टारगेट देखने को मिल सकता है। ये ऑप्शन चैन में मैं आपको समझाऊंगा, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं। इसी सिचुएशन में ही हम कॉल साइड जाएंगे अगर चवालीस हजार के ऊपर प्राइस एक्शन बने तो थोड़े से बड़े टारगेट के लिए, ठीक है। साठ सत्तर पॉइंट का, अस्सी पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा, वन is to हमारा टारगेट होगा, हम कॉल साइड जाएंगे। दूसरी सिचुएशन क्या है दोस्तों कॉल साइड जाने की, जिसके हाई चांस हैं। देखिए ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हो चुका है। अगर बैंक निफ़्टी दोस्तों फ्लैट ओपन होती है, फ्लैट ओपन होने के बाद आज का ये लो ब्रेक करती है, तो पहला टारगेट हमारा तैंतालीस हजार पाँच सौ का हो जाएगा। चालीस पचास पॉइंट का या साठ पॉइंट का हम स्टॉप लॉस डालेंगे और ये तैंतालीस हजार पाँच सौ यानी कि दो सौ या फिर ढाई सौ पॉइंट का हमारा टारगेट हो जाएगा। हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। और कॉल साइड दोस्तों या तो इस जोन में हमको जाने को मौका मिलेगा या फिर इस जोन में। दोनों जोन कहां पे हैं, एक है तैंतालीस हजार चार सौ अस्सी के पास और दूसरा है तैंतालीस हजार दो सौ साठ के पास। अगर बैंक निफ़्टी दोस्तों इस जोन में आती है, यहाँ पे कोई पॉजिटिव कैंडल बना देती है, ठीक है, तो उस कैंडल का लो हमारा स्टॉप लॉस होगा और जैसे ही उस कैंडल का हाई ब्रेक होके प्राइस एक्शन बनेगा तो वापिस से तैंतालीस हजार सात सौ आठ सौ के टारगेट के लिए हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। एक सिचुएशन ये है। दूसरी सिचुएशन दोस्तों क्या है, bank Nifty gap down open हो, सीधा तैंतालीस हजार पांच सौ के आसपास गैप डाउन ओपन हो सकती है भाई, कुछ भी हो सकता है मार्केट में। तो हमको वेट करना है कि ये जो सपोर्ट है, हालांकि टेस्टेड है ये, ये काम यानी कि रिएक्ट कैसे कर रहा है। अगर दोस्तों बैंक निफ़्टी इस सपोर्ट को ब्रेक करे यानी कि तैंतालीस हजार चार सौ अस्सी पचास इस लेवल को ओपन होके ब्रेकडाउन कर रही है, तो दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के तैंतालीस हजार दो सौ साठ के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे। और तैंतालीस हजार दो सौ साठ के पास आने के बाद अगर कोई बुलिश कैंडल बन जाती है तो फिर हम रिकवरी प्लान करेंगे।
मेरा कहने का दोस्तों मतलब है अगर कल बैंक निफ्टी डाउन साइड जाती है तो इन दोनों सपोर्ट पर, एक ये है और एक ये है, इन दोनों सपोर्ट पर बुलिश कैंडल बनते ही रिकवरी कर सकती है, जितना गिरेगी उतनी ही रिकवरी कर सकती है। इस पॉइंट को दोस्तों आप नोट कर लेना, ठीक है। कल बैंक निफ्टी में और मार्केट में रिकवरी आ सकती है सपोर्ट से अगर बुलिश कैंडल बनी तो। तो गैप डाउन ओपन हुई इस जोन में, अगर इस जोन तक आती है तो यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बनते ही उस कैंडल का लो स्टॉप लॉस रहेगा। हाई ब्रेक होते ही प्राइस एक्शन बनते ही हम वापस से दिन के हाई तक कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। अब बात आती है दोस्तों गैप अप की। अगर बैंक निफ्टी बहुत बड़ा गैप अप ओपन हो जाती है तो क्या करेंगे? सीधा अगर चवालीस हजार या फिर तैंतालीस हजार नौ सौ इस रेंज में अगर गैप अप ओपन होती है तो हमको वेट करना है। एक बुलिश कैंडल अगर बनती है तो हम नोटिस वाली स्ट्रेटजी अप्लाई करेंगे, दिन का लो स्टॉप लॉस रहेगा और जैसे ही दिन का हाई ब्रेक होके प्राइस एक्शन बन के चवालीस हजार पचास साठ ये लेवल अगर अपसाइड ब्रेक होना शुरू हो गए तो फिर हमको बड़े टारगेट मिल सकते हैं और बहुत ही बड़े टारगेट मिल सकते हैं भाई। फिर तो हमको कम से कम 300-400 पॉइंट की रैली दिख रही है, हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। और अगर डायरेक्टली चवालीस हजार पचास साठ इस रेंज में गैप अप ओपन होके इस तरीके का कोई नेगेटिव कैंडल बना देती है तो एक बार प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है। दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के जैसे ही दिन का लो ब्रेक होगा 15 मिनट की कैंडल को हम दोनों साइड से मार्क करेंगे, रिटेस्ट होते ही जहां पे ये 200 दिन का मूविंग एवरेज है, ये स्विंग बना है, यहां तक के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। अब दोस्तों ध्यान से सोचिएगा, वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, मैंने एक्सपायरी स्पेशल वीडियो ये कितने सारे पॉइंट आपको बता दिए, यानी कि जिस भी सिचुएशन में बैंक निफ्टी ओपन होगी उसी सिचुएशन में हमारे लिए प्लानिंग तैयार है, हम उसको ऐसे ही एग्जीक्यूट कर सकते हैं। चलिए निफ्टी का देख लेते हैं। एक चीज याद रखना दोस्तों, बस कल अगर बैंक निफ्टी या निफ्टी गैप डाउन ओपन होते हैं या फिर फ्लैट ओपन होके नीचे आती है तो सपोर्ट मार्क कर लेना, और दोनों सपोर्ट पर जो मैंने आपको बताई, इन दोनों सपोर्ट पर अगर कोई भी बुलिश कैंडल बने तो रिकवरी कर सकती हैं। तो आप या तो उस गिरावट को कैप्चर कर सकते हो या फिर दोपहर बाद रिकवरी को कैप्चर कर सकते हो अगर बैंक निफ्टी या निफ्टी नीचे आए तो, ठीक है। बाकी पीसीआर डाटा आज भी मैंने दोस्तों अपडेट किया, मैं स्टडी आपको दिखाता हूं, कल मैं आपको पीसीआर डाटा भी अपडेट करने की कोशिश करूंगा। आज मैंने स्ट्राइक प्राइस तो अपडेट की थी, सुबह का व्यू आप पढ़ लीजिए भाई, बिल्कुल ऐसे ही मार्केट चली है। मार्केट खुलने से पहले जो मैंने व्यू दिया था आपको, ये हमारे बाइंग सेलिंग एरिया थे जो मैं आपको TELEGRAM पे देता हूं, और ये हमारी स्टडी थी भाई, और बहुत अच्छा दोस्तों हमको इसमें टारगेट देखने को मिला, ठीक है। हमारा टारगेट हिट हो गया था सौ एक सौ दस पॉइंट का, आराम से हमको सौ एक सौ दस पॉइंट इसमें मिल गए थे। आप दोस्तों ये TELEGRAM चैनल जाके ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा। ओरिजिनल चैनल से दोस्तों मेरा मतलब है आपको ना इस लोगों से, इस नाम से इतने सारे फ्रॉड चैनल मिल जाएंगे, उनके सब्सक्राइबर भी आपको हमसे ज्यादा दिख सकते हैं क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर हैं, फेक सब्सक्राइबर हैं। उनकी पोस्ट पर इतने सारे व्यूज नहीं मिलेंगे चालीस हजार पचास हजार, क्योंकि उनके फेक सब्सक्राइबर हैं। तो कहने का मतलब है लिंक से ही TELEGRAM चैनल को ज्वाइन करें, केवल एजुकेशन पर्पज के लिए दोस्तों, ये कोई कॉल टिप्स नहीं है, ये केवल पेपर ट्रेड करने के लिए, ताकि नए लोग सीख सकें पेपर ट्रेड करके। मैं अपना व्यू शेयर करता रहता हूँ। थोड़े से दिन के बाद बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर आप स्टॉक की स्टडी देना बंद कर दिए हो। देखिए भाई, मार्केट जब तक इस ऑल टाइम हाई का लफड़ा खत्म नहीं कर देती, या तो ब्रेकडाउन कर कर दे, डाउन साइड आना शुरू हो जाए, प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, या फिर ऑल टाइम हाई को ब्रेक कर दे, उसके बाद हम कैश में थोड़ा सा काम करने की कोशिश करेंगे। और मैं थोड़ा सा एक रजिस्ट्रेशन नंबर के चक्कर में उलझा हुआ हूँ, जैसे ही हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर आता है तो मैं आपको कैश की भी स्टडी वापस से देना शुरू कर दूंगा TELEGRAM पे, तो उस चीज़ की आप चिंता मत कीजिए। हाँ, मेरे नाम से भाई किसी को एक पैसा मत देना कॉल टिप्स के लिए, ना तो मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूं, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मेरा कोई व्हाट्सएप ग्रुप है, ना ही मेरा कोई पेड ग्रुप है। कोर्स के रिगार्डिंग जो जानकारी आपको ओरिजिनल चैनल पे मिल जाएगी, दस दिन बाद बैच शुरू होने वाला है। हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, मेरा लोगो मेरा फोटो देख के किसी को कॉल टिप्स के लिए एक पैसा मत देना भाई। मेरा कोई पेड ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप नहीं है, ना ही मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है। हर वीडियो में दो मिनट निकाल के आपके लिए बात बोलता हूं ताकि कोई किसी के गरीब बंदे के पैसे ना मरे, कोई लुटे पिटे ना, ठीक है। तो प्लीज भाई सौ परसेंट फ्री चैनल है, लिंक से ही ज्वाइन करना ओरिजिनल चैनल के लिए, और सीखने आना, कॉल टिप्स के लिए मत आना भाई। चलिए निफ्टी का देख लेते हैं दोस्तों। निफ्टी में ये सेलिंग एरिया मैंने मार्क किया, आप मार्क कर सकते हो अठारह हजार तीन सौ साठ से लेके सत्तर के बीच में सेलिंग एरिया, आप इसको मार्क कर लीजिए। और निफ्टी में भी आप देखिए कितना गजब के पिन पॉइंट पे दोस्तों बैंक निफ्टी सॉरी निफ्टी आती है, हमारी डॉट डॉट लाइन को टच करती है और फटाक से रिकवरी करती है। इससे अच्छा दोस्तों और क्या एनालिसिस सिखाऊं आपको, बताओ भाई। मतलब ए, मजा नहीं आ रहा है क्या भाई? कमेंट करके जरूर बताना अगर मजा आ रहा है तो। कितना अच्छे से हम एनालिसिस करते हैं और मार्केट जब ऐसे ही चलती है तो हमको कितनी खुशी होती है। कल दोस्तों किस पॉइंट पे हम प्लानिंग करेंगे निफ्टी में? देखिए निफ्टी में भी बैंक निफ्टी की तरह हमारे पास एक स्विंग बन गया है, ये वाला एग्जैक्ट लेवल है अठारह हजार तीन सौ दस बीस का ये लेवल है। अगर निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, अठारह हजार दो सौ पचासी पे क्लोजिंग आई है, फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होने के बाद अठारह हजार तीन सौ, तीन सौ बीस ये लेवल ब्रेक करके दो सॉरी पचास दिन का मूविंग एवरेज ब्रेक कर देती है, प्लस अठारह हजार तीन सौ बीस, तीन सौ दस ये लेवल ब्रेक करके अगर प्राइस एक्शन बनाती है तो पहला टारगेट हमारा अठारह हजार तीन सौ साठ सत्तर का हो जाएगा। बीस तीस पॉइंट का एसएल डाल के हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं, ठीक है। पुट साइड दोस्तों कब जाएंगे? जब ये स्विंग यानी कि आज का लो ब्रेक होगी, प्राइस एक्शन यानी कि रिटेस्ट होगा, फ्लैट ओपन हो, अठारह हजार दो सौ सत्तर के नीचे निकले, इस तरीके का रिटेस्ट करे तो टारगेट हमारा पहला अठारह हजार दो सौ का हो जाएगा और दूसरा टारगेट हमारा अठारह हजार एक सौ चालीस का हो जाएगा, एक सौ पचास का हो जाएगा। हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के। गैप अप गैप डाउन में दोस्तों क्या करेंगे, बड़ा मोमेंटम आपको निफ्टी में तभी मिलेगा जब दोस्तों ये स्विंग ये स्विंग अपसाइड ब्रेक होना शुरू होंगे। आप खुद सोचिए दोस्तों, जो कॉल राइटर हैं उन लोगों के स्टॉप लॉस कहाँ पे होंगे? कुछ के यहाँ पे होंगे क्योंकि छोटा स्विंग है, कुछ के यहाँ पे और कुछ के मेजर जो सबसे ज्यादा स्टॉप लॉस होंगे यहाँ पे होंगे। अगर बैंक निफ्टी कल गैप अप ओपन होती है सीधा अठारह हजार तीन सौ पचास, साठ या चार सौ की रेंज में, इस रेंज में अगर गैप अप ओपन होती है तो हमको वेट करना है अपने आप को बैंक सॉरी अपने आप को अगर निफ्टी होल्ड कर पा रही है इस लेवल पे तो भाई ब्रेकआउट आ सकता है। यानी कि अगर निफ्टी इस रेंज में ओपन हुई तो हमको देखना है आधा घंटा, एक घंटा वेट करना है। अगर यहाँ पे निफ्टी अपना टाइम स्पेंड करके फिर ब्रेकआउट दे रही है दो, ग्यारह बजे, साढ़े दस बजे के आसपास अठारह हजार चार सौ, चार सौ बीस का और रिटेस्ट कर रही है, तो भाई फिर दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के 18,500 के टारगेट के लिए हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। यानी कि फास्ट मोमेंटम आएगा, फिर ऑप्शन चैन में बताऊंगा मैं ऐसा क्यों आएगा। और अगर गैप अप, बड़ा गैप अप ओपन होती है और इस तरीके के कोई नेगेटिव कैंडल बन जाती है तो नोटिस वाली स्ट्रेटजी अप्लाई करेंगे। पहली 15 मिनट की कैंडल दोनों साइड से मार्क की, दिन का लो अगर ब्रेक होता है, रिटेस्ट होता है, तो जहां पे क्लोजिंग आई है यहां तक के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे, दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के। तो गैप डाउन में क्या करेंगे भाई, देखिए मान लीजिए दोस्तों 18,200 की रेंज में गैप डाउन ओपन होती है, ये, ये वाली रेंज है 18,200 वाली, यहाँ पे एक सपोर्ट है, बाइंग एरिया भी है। असल में जो सपोर्ट है दोस्तों 18,160 के आसपास है। तो इस रेंज में अगर ओपन होती है तो इस रेंज में भी हमको वेट करना है। अगर पहली कैंडल बुलिश बन गई इस तरीके की, ठीक है, नोटिस वाली हम फिर स्ट्रेटजी अप्लाई कर देंगे। दिन का लो स्टॉप लॉस रहेगा, जैसे कि आज हमने की है बुलिश कैंडल बनी, दिन का हाई ब्रेक हुआ, जैसे ऐसे ही दिन का अगर हाई ब्रेक होता है, हल्का सा रिटेस्ट होता है, तो जहां पे आज क्लोजिंग आई है यहां तक के टारगेट के लिए कॉल साइड प्लानिंग करेंगे। अदरवाइज दोस्तों गैप डाउन ओपन हुई और नेगेटिव कैंडल बन गई इस तरीके की, तो दिन का हाई स्टॉप लॉस रहेगा 18,160 के नीचे निकलते ही अठारह हज़ार सौ, अठारह हज़ार एक सौ बीस ये हमारे टारगेट हो जाएंगे, साठ सत्तर पॉइंट के। हम पुट साइड भी प्लानिंग कर सकते हैं और फिर यहाँ से रिकवरी प्लान कर सकते हैं। मेन बात तो यही है भाई, कल मार्केट अगर डाउन साइड आती है तो निफ्टी में अगर मैं आपको सपोर्ट बताऊं 18,160 का है, 200 का है, ये वाला, ये वाला और ये वाला, अगर इन तीनों लेवल पे डाउन साइड आने के बाद इस तरीके को कोई बुलिश कैंडल मिल जाए तो उस कैंडल का हाई ब्रेक होते ही कल किसी भी समय रिकवरी आ सकती है अगर निफ्टी बैंकनिफ्टी डाउन साइड आए तो। बाकी हर सिनेरियो दोस्तों मैंने आपको बता दिया है, गैप डाउन का बता दिया, फ्लैट का बता दिया, गैप अप का बता दिया। ऑप्शन चेन देखिए, अब ऑप्शन चेन में आप भाई मैं क्या ही बताऊं भाई, देखिए अरे यार बहुत बहुत कम बार ऐसा देखने को मिलता है, इतनी ज़्यादा कॉन्फिडेंस है भाई मंदी वालों को। अगर दोस्तों ये नॉर्मल इंसान है ना, आप और मेरे जैसे रिटेल ट्रेडर हैं और वो पोजीशन बना के गए हैं, हालांकि इतनी ज़्यादा पोजीशन उनकी बनती नहीं है, फिर भी अगर वो बना के गए हैं ना, फिर मजबूत एफ आई अगर यहाँ इस साइड बैठे तो ये सबको लपेटने वाली है मार्केट, वरना भाई ये मार्केट को ऊपर नहीं जाने देंगे कल किसी भी हालत में, ठीक है। अब साइन कैसे पता चलेगा कि ऊपर जाएगी? देखिए 300 पे इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट है वो 300 का है। अगर निफ्टी कल 300 320 ये लेवल अपसाइड ब्रेक होना शुरू करती है तो ये लोग ट्रैप होना शुरू हो जाएंगे। अगर गलती से 400 का लेवल अगर अपसाइड टूट गया ना तो 500 का लेवल फटाक से आ जाएगा, ठीक है, अपसाइड अगर। लेकिन इस तरीके का रीटेस्ट, इस तरीके का रीटेस्ट जरूर बनने देना, प्राइस एक्शन इस तरीके का जरूर बनने देना अगर अपसाइड जाए तो निफ्टी। तो इंपॉर्टेंट जो रेजिस्टेंस है निफ्टी के अंदर वो 500 का है, 400 का है। इन दोनों लेवल पे अगर कोई नेगेटिव कैंडल बनती है तो हम थोड़ा सा डाउन साइड भी प्लानिंग कर सकते हैं। और अगर दोस्तों 200 का लेवल ब्रेक होता है तो ही हमको 18,100 के टारगेट देखने को मिल सकते हैं, वरना आप देख लीजिए यहाँ पे भी भाई पुट राइट, पुट राइटर जो है वो तेजी वाले जो है अपनी पोजीशन अच्छी खासी बना के बैठे। हालांकि ये चेंज हो जाती है, सुबह 10 बजे के बाद ही देखना ऑप्शन चैन को। मैं आपको अगर कुछ अपडेट होगा, चेंजिंग होगा तो मैं आपको TELEGRAM पे अपडेट दे दूंगा। एक्सपायरी है दोस्तों, अगर कल भी गलती से मार्केट साइडवेज हो गई तो टाइम डी के ज़्यादा लग सकता है, और जब तक मार्केट इस ट्रैप जोन में है ट्रेड न मत कीजिए सेफ ट्रेडर, अगली एक्सपायरी में आप शिफ्ट हो सकते हो ताकि आप टाइम डीके से बच सको। मंथली एक्सपायरी है तो काफ़ी वॉलेटाइल कल मार्केट रह सकती है, इस चीज़ को याद रखिएगा। बैंक निफ्टी में भी देखिए भाई भर भर के, मतलब चवालीस हज़ार का जो लेवल है ना, ऐसा मतलब मैदान हो गया जंग का। अगर ये लेवल अपसाइड ब्रेक हो गया ना भाई तो ये इतने सारे लोग ट्रैप हो जाएंगे और बूम मच बूम मच जाएगा मार्केट के अंदर अपसाइड। अदरवाइज चवालीस हज़ार के आसपास अगर कोई नेगेटिव कैंडल बनती इस तरीके के अपसाइड जाने के बाद और उसका लो ब्रेक होता है तो वापस से चवालीस तैंतालीस हज़ार सात सौ आठ सौ ये लेवल हमको देखने को मिल सकते हैं। इंपॉर्टेंट दोस्तों जो सपोर्ट है तैंतालीस हज़ार छः सौ और पाँच सौ का है, ये दोनों लेवल अगर डाउन साइड टूटते हैं तो फिर आपको मतलब तीन सौ चार सौ पॉइंट और खिसकती हुई नीचे दिख सकती है बैंक निफ्टी। तो ये लेवल थे दोस्तों निफ्टी बैंक निफ्टी के। कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करना ताकि जरूरतमंद लोगों तक ये वीडियो आसानी से पहुंच जाए। नए आए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।